दूध और मावा से बनी हर एक मिठाई अपने आप में लाजवाब होती है, लेकिन ये जो कलाकंद होता है ना, इसकी बात ही अलग है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट होता है और हल्का सा मीठापन के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए आज बनाते हैं ये टेस्टी टेस्टी सा कलाकंद, एकदम शुद्ध और बिल्कुल दुकान के जैसा।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
कलाकंद बनाने के लिए हमने लिया है डेढ़ लीटर के करीब दूध। आपको जितना भी ज़्यादा कलाकंद बनाना हो उतना ज़्यादा दूध ले सकते हैं। ये दूध आप चाहे गाय का लें या तो भैंस का लें। मोटी तली का कढ़ाई लें, इसमें दूध डाल दें और इसे उबाल आने दें। अभी हम गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगी गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे आप उबलने देंगे। दूध को हमें गाढ़ा करना है, ये पकते पकते आधा हो जाए तब हम इसका कलाकंद बनाएंगे। एक साइड हम इसे पकने के लिए रख देते हैं, ये धीरे धीरे पकता रहेगा और इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। जब तक ये दूध गाढ़ा होगा तब तक हम छेना भी बना लेंगे। हमने लिया है एक लीटर के करीब दूध और इसको हम छेना बनाएंगे। दूध में जैसे ही उबाल आ जाए गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको फाड़ने के लिए इसमें हम या तो नींबू का जूस डालेंगे या फिटकरी डाल सकते हैं या वाइट विनेगर से भी दूध को फाड़ सकते हैं। अभी इसमें हम नींबू का जूस डालकर ये दूध को फाड़ेंगे और नींबू का जूस हमें बहुत थोड़ा थोड़ा सा डालना है, इकट्ठा एक साथ नहीं डाल देना है। थोड़ा थोड़ा नींबू का जूस डालेंगे और इसको चलाते जाएंगे, दूध फटाफट से फटने लगेगा और इसका पानी एकदम पूरी तरीके से अलग हो जाए तब हम इसको एक छन्नी से छान लेंगे। इसका पानी पूरी तरीके से अलग कर देना है। छेने का ये जो पानी है आप इसे आटा गूंथने में भी यूज कर सकते हैं। और ये जो छेना निकला हुआ है इसको हमें कई पानी से धुल लेना है ताकि इसमें का खट्टापन पूरी तरीके से निकल जाए। बिल्कुल भी खट्टापन नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये जो हम कलाकंद बनाएंगे उसमें भी थोड़ा सा खट्टापन आ ही जाएगा। तो इसे अच्छे से धुल लें। आप चाहें तो छेने को कपड़े में भी छान सकते हैं और उसमें भी इसे धुल सकते हैं। छेने को दो तीन लीटर पानी से अच्छे से हमने धुल लिया है और इसमें का खट्टापन पूरी तरीके से निकल गया है। इसको हम दबाकर इसका सारा पानी निचोड़ देते हैं। अभी ये छेना एकदम बढ़िया सा निकल आया है। इसको हम डालेंगे मिक्सी के जार में और इसको हम फेंट लेंगे। आप चाहे तो इसको हाथ से मसल सकते हैं या आप पोटैटो मैशर से इसे मैश कर सकते हैं। बस इसको थोड़ी देर हमें मसल मसल कर एकदम बढ़िया सा बारीक करना है। तो ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े तो आप इस तरीके से मिक्सी के जार में डालें और बस दो सेकंड के लिए मिक्सी को ऑन करें। ये फटाक से एकदम बारीक हो जाएगा और अच्छे से मसल उठेगा। हमें मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इधर जो हमने दूध गाढ़ा होने के लिए रखा था वो भी आधा हो गया और काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी बहुत थोड़ी सी डालें क्योंकि कलाकंद में ज़्यादा मीठा अच्छा नहीं लगता है, तो हल्का सा मीठापन रहना चाहिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। कलाकंद बहुत ही स्वादिष्ट बनता है।
अब हम इसमें कुटी हुई इलायची डाल देंगे। अगर आपको कुटी हुई इलायची पसंद है तो डालें, नहीं तो ना डालें। इसको अच्छे से मिलाएंगे और थोड़ी देर इसे और गाढ़ा कर लेते हैं। चीनी को डालते हैं तो मावा एक बार फिर से थोड़ा सा पतला होता है, तो चीनी डालने के बाद इसमें काफ़ी पानी पानी सा हो जाता है। इसको हम थोड़ी देर और सूखा कर लेंगे। ये थोड़ी देर गाढ़ा हो जाए तब हम इसमें डालेंगे ये जो छेना हमने मैश करके रखा है इसको। अभी इसको हमें फटाफट से चलाना है, ये मावा के साथ एकदम बढ़िया से मिल जाना चाहिए। गैस के फ्लेम को एकदम लो रखें ताकि ये नीचे लगे नहीं और इसे फटाफट से चलाते जाएं। दो मिनट इसे हमें और पकाना है। दो मिनट में ये दोनों चीज़ें अच्छे से आपस में मिल जाएंगी। कलाकंद बनाने का ये तरीका बहुत ही बेहतरीन है। इस तरीके से आप कलाकंद बनाएंगे तो आपको इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया मिलेगा और एकदम सॉफ्ट सा मुंह में घुल जाने वाला ये कलाकंद बनकर के तैयार होगा। जब तक ये थोड़ा सा और गाढ़ा होता है तब तक हम ट्रे में घी लगाकर इसे चिकना कर लेते हैं। ट्रे में घी लगाकर चिकना करेंगे और थोड़ा सा घी हम इस कलाकंद में भी डाल देंगे और इसे फटाफट से मिलाएंगे। घी डालने से एकदम बढ़िया सा टेस्ट बन जाता है। घी घी को लास्ट में ही डालें, इसे अच्छे से मिलाएं और गैस को कर दें बंद। अभी इसे हमें इतना ही गाढ़ा रखना है, इससे ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो ये फिर एकदम सख्त सा बनेगा, फिर वो टेस्ट नहीं आएगा जो हम चाहते हैं। एकदम सॉफ्ट सा बनाना है तो गैस को यहीं पर बंद करें और इसे फटाफट से ट्रे में पलट दें। ट्रे में इसे फैलाएं। अगर आपको इसे बहुत पतला फैलाना है तो पूरे ट्रे में फैला सकते हैं। अगर आप इसकी मोटी सी लेयर तैयार करना चाहते हैं तो इसे आधी ट्रे में ही फैलाएं। ट्रे की जगह आप चाहे तो कोई थाली या प्लेट भी यूज कर सकते हैं, उसमें घी लगाएं और ये मावा उसी में डाल दें। मावा को हम आधी ही ट्रे में फैला रहे हैं ताकि ये मोटी सी लेयर बने। अगर इसे हम बहुत पतला कर देंगे तो ये उठाते ही नहीं बनेगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो दूसरी तरफ हमने टॉवल लगा दिया है ताकि ये एक ही साइड रहे, दूसरी साइड ना जाए। इसे हम ठंडा होने देते हैं। तीन चार घंटा ये ठंडा होगा तब जाके ये सेट होगा। इसे आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हैं ठंडा करने के लिए। ये ठंडा हो जाए तब हम इसके ऊपर डालेंगे कटे हुए पिस्ता। जितनी ज़्यादा कम मात्रा में आप डालना चाहते हैं इसे डाल सकते हैं। और गुलाब की सूखी हुई पंखुड़ियाँ डालेंगे। आप चाहे तो कलाकंद ऐसे भी बना सकते हैं, ना पिस्ता डालें ना ही गुलाब की पंखुड़ियाँ, लेकिन इसे डाल देंगे तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। कलाकंद ठंडा हो गया है, ये सेट हो गया है। अभी हम इसको कट कर लेते हैं। किसी चाकू से इसे जितने बड़े छोटे पीस आप करना चाहते हैं उस हिसाब से इसे आप काट सकते हैं। और इसको उठाना ना थोड़ा दिक्कत का काम होता है तो बड़े संभाल के उठाएं। पहली पीस अगर आराम से उठ गई तो फिर बाकी सारी पीस भी आराम से निकल आती है, बस पहली पीस उठाने में ही दिक्कत होती है। ये कितना सॉफ्ट है आप देख सकते हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाला ये कलाकंद बन। इन बातों का ध्यान रख के आप भी ये कलाकंद घर पे बनाएंगे तो बिल्कुल ऐसे ही बनकर तैयार होगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये मिठाई आप व्रत में भी खा सकते हैं। तो है ना कितना आसान ये कलाकंद घर पर बनाना। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही एकदम टेस्टी टेस्टी नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।